हेलो गाइज, वालकम तो अनदर वीडियो अप स्टॉक मार्केट फंस, केम कॉन स्पेशालिटी केमिकल्स की ओर से सेप्टेंबर क्वाटर की रिजल्ट आउट हो चुका है, अनौरीटेट फिनांसल रिजल्ट आउट हो चुका है, क्वाटर एंडेट और फिनांसल एयर विजन क्या है, रिवेन्यू फ्रम ऑपरेशन, 52.5 करोड का इस बार हुआ है, जबकि लास्ट येर में 75 करोड का हुआ था, जो कि इस बार बहुत कम हुए से लेगा, इस कंपनी का येर ओनर के इंकम में डाउट है, टूटल इंकम में, एक्सपेंस 47.5 करोड का, लास्ट लेकिन एकस्पेंस भी कंपनी का डाउन, इंक्रीस हुआ है, लेकिन इयर ओनर में एक्सपेंस बहुत कम हो, इसलिए पॉफिट में तरह बहुत रिकावर करने की कोशिस की है, ऑपरेटिंग पॉफिट 8.5 करोड का, लास्ट कौटर में 7.3 करोड का, लास्ट येर में 8 करोड का operating profit quarter on quarter year on year दोनों में increase करता है वह देखने को मिला है net profit है 6.3 करोड का last quarter में 5.3 करोड का last year में 5.9 करोड का profit है quarter on quarter में तो increase है लिकन year on year में average growth हुआ है ग्रोथ तो है लिकिन average increase किया है EPS company का 1.73 rupees का last quarter में 1.47 rupees का last year में 1.60 rupees का EPS है quarter quarter year on year दोनों में increase किया तो गाइस कंपनी का रिजल्ट में तो ठीक था कि रिजल्ट ओके रिजल्ट है क्योंकि कोई यह ओनिर की इंकम में डाउन और एक्सपेंस बहुत कम उन्हें पॉफित थोड़ा बहुत रिकवर करने कोई का सपेश नहीं हुआ शेयर की बात करेंगे तो 244.3 डुपेश पर शेयर क्लोज क्या था 2.2 परसंट का पॉफिट था फाइब में 1.5 परसंट का लॉस था वन पॉफिट में वह 9.8 परसंट का लॉस था गाइस कंपनी का शेयर जो से एक डाउन फॉल देखने को मिला कल कितने का निगेटिव आप म